गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम ज्ञान सागर में पाठ 20 का अभ्यास कार्य करेंगे। इसमें भाषा की बात में पहला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, आप उसके वाक्य बनाएंगे। जग, सारा जग बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है। जग माने दुनिया, संसार। शोभा, फूल बगीचे की शोभा बढ़ा रहे हैं। शोभा मतलब सुंदरता। सुगंध, फूलों से सुगंध आ रही है। सुगंध मतलब खुशबू। हरियाली, बगीचे में चारों ओर हरियाली है। तो बच्चों, आप यह वाक्य स्वयं भी बना सकते हैं। प्रश्न नंबर दो, पेज नंबर नाइन्टी पर है। शब्दकोश क्रम के अनुसार क्रम संख्या एक से दस तक लिखिए। आपको शब्दकोश के अनुसार शब्दों के क्रम लिखने हैं। पहले नंबर पर है गान, दूसरा जग, तीसरा पतझड़, चौथा भौरे, पांचवा मधुर, छठा वसंत, सातवां शोभा, आठवां सरसों, नवां सुख और दसवां हरियाली। तो आप इसको स्वर और व्यंजनों के तरीके से उनके क्रमानुसार यहाँ पर आप उसकी क्रम संख्या लिखेंगे। प्रश्न कुछ करने के लिए में पहला है, नीचे उस ऋतु का नाम लिखिए जिनमें सबसे कम तापमान होता है। शीत ऋतु, सबसे अधिक तापमान ग्रीष्म ऋतु। वसंत ऋतु में आने वाले किन्हीं दो त्योहारों के नाम लिखिए, होली और वसंत पंचमी। तो बच्चों, आप यह कार्य पेज नंबर 89 और 90 पर करेंगे और इसे याद भी करेंगे।